हेलो फ्रेंड्स, मैं रिया यादव आपकी फिजिक्स की mentor. Welcome to my channel Purvanchal study platform. तो आज moment of inertia of some bodies देखते हैं। तो आइए देखते मज़ा आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम रिंग के बारे में देखेंगे। तो खैर इसका डेराइव आई मीन डेरिवेशन तो एग्जाम में पूछेगा नहीं, तो आपको बस जो भी फाइनल आंसर आता है, आई मीन फाइनल जो भी आता है निकल कर, उसी को हम बस डायरेक्ट लिखेंगे इसका फार्मूला। तो रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है आई बराबर एम आर स्क्वायर, और डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है आई बराबर M R square upon two, and sphere का होता है I equal to two upon five M R square. And hollow cylinder का क्या होता है I equal to M R square. तो देखिए आप इसका ये रिंग से मैच क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हॉलो सिलेंडर रिंग से ही बना होता है। रिंग का अगर आप ढेर सारे रिंग को ऊपर रखेंगे तो एक हॉलो सिलेंडर बन जाएगा ना, इमेजिन कर सकते हैं आप। और सॉलिड सिलेंडर का होता है I equal to M R square upon two, और फिर रॉड का होता है M L square upon twelve. और हम आज एंगुलर मोमेंटम और एंड इट्स कन्वर्जन देखेंगे। तो एंगुलर मोमेंटम को एल से डिनोट किया जाता है। ये थोड़ी सी पहले वाली बातें हैं जो खैर आप लोग जानते होंगे, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे मैंने बताया क्योंकि थोड़ा सा बताना ज़रूरी है। तो फिर L equal to R into P यानी पोजीशन वेक्टर। आप जानते हैं कि in rotational motion radius and velocity are always perpendicular to each other. Radius and velocity are always perpendicular to each other. So हम पी के जगह पे एम वी लिख सकते हैं, तो सीधा सीधा हो जाएगा कि M V R and V के जगह पे आर स्क्वायर ओमेगा। नाउ आप देख, आप बताएँ D L upon D T equal to D, और एल के जगह पे एल इतना है, एल के जगह पे हमने लिखा है R into P upon D T. तो आप, आप जानते हैं कि आर बाहर आ गया और D P upon D T अंदर बन गया, और D P upon D T को हम क्या बोलते हैं, फोर्स ना। तो फिर R vector into F vector, यहाँ पर लिखा गया कि F equal to D P upon D P, D P upon D T I mean. तो D P upon D T force हो गया, तो R into F and D L upon D T R into F मतलब कि टॉर्क, तो टॉर्क आ गया D L upon D T. And also D L upon D T equal to torque, if, if, if लिखा गया if external zero then D L upon D T equal to zero, so L equal to constant, L M V R equal to M R square omega equal to constant. मतलब कि ये बोल रहा है अकॉर्डिंग अगर हम किसी भी बॉडी पे कोई एक्सटर्नल टॉर्क नहीं लगाते तो उसका जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो कांस्टेंट रहेगा।
According to law of conservation of angular momentum, in the absence of external force in external net torque, net angular momentum of a body remains constant. यानी यानी अगर मैं किसी भी बॉडी पे कोई भी एक्सटर्नल टॉर्क नहीं लगाता तो इसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो कांस्टेंट रहेगा। इसका एप्लीकेशन खैर ये है कि जो आप देखेंगे कि जो जो रोप यानी कि जो रस्सी रहती है उस पर कुछ लोग चल सकते हैं ना एक ही पैर से, I mean, तो जब वो चलते हैं तो अपने हाथ में स्टिक लिए रहते हैं। वो इसलिए क्योंकि जब वो स्टिक लिए रहेंगे तो उनका आर बढ़ेगा और आर बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है ओमेगा और कम ही होगा। तो वो स्टिक इसलिए लिए रहता है कि वो अगर गिरे भी तो धीरे धीरे उनके पास टाइम रहे बचने का, इसीलिए उसका कुछ एप्लीकेशन है इसका law of conservation of angular momentum का। बहुत से हैं वो, जैसे आप जब आप जब घूमते हो तो कभी-कभी एक हाथ पे नहीं, जब आप एक पैर पे खड़े होते हो तो आप दोनों हाथ ऊपर कर लेते हो ताकि आपके पास थोड़ा टाइम रहे। और relation between kinetic energy and moment of inertia क्या आता है, आप जानते हैं कि kinetic energy is equal to half m v square और we square की जगह आर ओमेगा स्क्वायर, तो इसका क्या हो जाएगा identity, R square R square omega square, तो half m r square omega square, तो ये आ गया हाफ आई वी स्क्वायर. यहाँ पर एम आर की जगह आई, क्योंकि आप जानते हैं आई बराबर एम आर स्क्वायर, तो एम आर स्क्वायर की जगह आई, तो kinetic energy equal to half I omega square. आज इतना ही।